सरकारी नौकरी पाने के उपाय। प्रिय बंधुओं, आज इस पोस्ट में हम सरकारी नौकरी पाने के उपायों की चर्चा करने जा रहे हैं। निजी व स्वरोजगार क्षेत्र की अनिश्चितता को देखते हुए आज हर माँ बाप व युवा चाहता है कि उसे सरकारी नौकरी मिल जाए। वर्तमान समय में सरकार की नीतियों के कारण सरकारी नौकरियां कुछ कम निकल भी रही हैं, इसलिए इसे पाने के लिए युवा अभ्यर्थी दिन रात मेहनत करते हैं। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक सरकारी नौकरी मिलना आपके जन्म के समय की ग्रह दशा पर निर्भर करता है। यदि ग्रहों का योग नौकरी मिलना दिखा रहा है तो आपको यह अवश्य मिलनी चाहिए, परंतु मनचाही नौकरी पाने के लिए आवश्यक है कि आप अपने कर्म यानी कि अध्ययन में ज्यादा से ज्यादा समय दें। इसके साथ ही आप ग्रहों और देवों को अपने अनुकूल करने के लिए शास्त्रों में उल्लेखित उपायों को भी करें। पूरे मनोयोग और श्रद्धा के साथ पूरे किए गए उपायों को करने के बाद आपको सफलता मिलने की संभावना के योग काफी उच्च हो जाते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य सरकारी नौकरी दिलाने का प्रमुख ग्रह है। यह मंगल और बृहस्पति के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध साझा करता है और बुध के साथ तटस्थ संबंध रखता है। इसी कारण मेष, वृष, मिथुन, सिंह, तुला और वृश्चिक लग्न वाले जातक आमतौर पर सरकारी नौकरी पाने में सफल होते हैं। यूं तो सरकारी नौकरी पाने के सटीक उपाय भी कुंडली के अवलोकन के बाद ही सही तरीके से बताए जा सकते हैं, परंतु यहाँ इस पोस्ट में हम कुछ सामान्य उपायों को बताएंगे जिन्हें हर युवा अथवा युवती कर सकता है। पहला और सबसे महत्वपूर्ण उपाय suryadev का है। सूर्य की कृपा से ही सरकारी नौकरी मिलने में काफी मदद मिलती है। धार्मिक शास्त्रों के अनुसार suryadev की साधना का अक्षय फल मिलता है। सच्चे मन से की गई साधना से प्रसन्न होकर भानुदेव अपने भक्तों को सुख समृद्धि, मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, सरकारी नौकरी एवं अच्छी सेहत का आशीर्वाद प्रदान करते हैं। ऐसे में सरकारी नौकरी पाने के लिए आपको सूर्य भगवान के ये उपाय करने चाहिए। रविवार के दिन गुड़ का दान। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार suryadev को प्रसन्न करने और उनकी कृपा पाने के लिए रविवार के दिन गुड़ का दान करना शुभ होता है। इस दिन दान करने का विशेष महत्व होता है। आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार गुड़ का दान कर सकते हैं।
suryadev की आराधना। यदि आपको सरकारी नौकरी के साथ धन, वैभव और यश की चाहत है तो रविवार के दिन suryadev की आराधना करना न भूलें। इस दिन भगवान सूर्य की विधि विधान से पूजा आराधना करने से तमाम तरह की बाधाएं दूर होती हैं और सरकारी नौकरी, कारोबार में सफलता मिलने लगती है। सूर्य भगवान को जल चढ़ाएं। धर्मशास्त्रों के अनुसार प्रत्येक रविवार के दिन suryadev को जल चढ़ाना चाहिए। ये उपाय सिर्फ रविवार नहीं बल्कि नियमित रूप से करना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जल चढ़ाने से suryadev प्रसन्न होते हैं। यहाँ यह आवश्यक है कि जब आप जल चढ़ाएं तो लोटे से गिरने वाला जल ऐसे स्थान पर गिरे जो गंदा न हो, उस पर किसी व्यक्ति का पाव न पड़े और जानवर आदि उस जल पर मल मूत्र आदि न करें। इसलिए अच्छा होगा कि आप सूर्य भगवान को चढ़ाए जाने वाले जल को किसी गमले अथवा पेड़ के समीप डालें। इसके बाद गिरे जल को उंगली से स्पर्श कर माथे तथा दोनों आंख पर लगावे तथा जल के गिरने वाले स्थान की 3 बार परिक्रमा करें। suryadev से संबंधित इन उपायों के अलावा आप shanidev से भी नौकरी प्राप्त करने में सहायता प्राप्त कर सकते हैं। शास्त्रों में बताया गया है कि नौकरी मिलने में आ रही अड़चने दूर करने के लिए सुबह पक्षियों को 7 प्रकार के अनाज मिलाकर दाना खिलाना चाहिए। इसे सतनाजा भी कहते हैं। दिल्ली में तो पंसारी अथवा अनाज विक्रेता इसे तैयार करके बेचते हैं। आप अपने शहर में देखें, यदि उपलब्ध हो जाता है तो खरीद कर ले आएं अथवा आप स्वयं 7 प्रकार के अनाज अपनी सामर्थ्य के अनुसार खरीद कर और उन्हें आपस में मिलाकर किसी ऐसे स्थानों पर नहा धोकर व पूजा अर्चना आदि से निवृत्त होकर कर डाल दें जहां सभी प्रकार के पक्षी आते हों। साथ ही आप प्रत्येक शनिवार को ऊषण शनैश्चराय नमः का 108 बार जाप अवश्य करें। इससे नौकरी में आ रही बाधाएं खत्म होंगी और सफलता मिल सकती है। इन सबके साथ आप देवों के देव mahadev की आराधना करके भी सरकारी नौकरी पाने का मार्ग प्रशस्त कर सकते हैं। आप शिव जी की पूजा हर दिन करें। भगवान के आशीर्वाद से आपकी नौकरी में आने वाली सभी बाधाएं दूर हो जाएंगी। इसके लिए आप हर सोमवार को शिवलिंग पर जल चढ़ाएं।
साथ ही mahadev को कच्चा दूध और साबुत चावल भी चढ़ाएं। और अंत में जब आपको लिखित परीक्षा में सफलता मिल जाए और आप साक्षात्कार के लिए जा रहे हों तो नम भगवती पद्मावती रिद्धि सिद्धि दायिनी इस मंत्र का जप 108 बार कर लें। एकाग्र मन से आसन पर बैठकर जप करने पर आपकी मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी।